दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि पोपटलाल की स्टोरी का जो अंत होएगा ना, जो उसका क्लाइमैक्स आएगा, उसमें वही पोपटलाल को तूफान एक्सप्रेस में ही नौकरी मिल जाएगी और तूफान एक्सप्रेस का डिजिटल एडिशन शुरू हो जाएगा और बिल्कुल वैसे ही क्लाइमैक्स हुआ। अब दोस्तों, बात करते हैं aane vaali story के बारे में। तो वही जो प्रोमो दिखाया जा रहा है उसमें Jethalal के हाथ से पानी का लोटा गिर जाता है भिड़े के सिर पे। अब दोस्तों, यहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि भिड़े की जो है वो याददाश्त चली गई है। बाकी दोस्तों, जैसे ही वो लोटा भिड़े के सिर पे गिरा, मेरे को तभी से अंदाजा हो गया था कि भिड़े की याददाश्त तो गई और इसके बाद जो भिड़े है वो Jethalal को भी नहीं पहचानता। वैसे दोस्तों, अगर Taarak Mehta शो मेकर्स आए तो इस पे काफी अच्छी स्टोरी बनाई जा सकती है, लेकिन क्या स्टोरी इस पर बनती है या फिर इसको बस ऐसे ही एक छोटे से इंसिडेंट की तरह दिखा दिया जाता है, ये तो खैर हमें आने वाले एपिसोड में ही पता चलेगा। बाकी दोस्तों, इस पर अगर एक डेडिकेटेड स्टोरी बन जाए ना, जिसमें सारे लोग, गोकुलधाम के सारे लोग कोशिश कर रहे होते हैं भिड़े की याददाश्त वापस लाने के लिए, तो वो काफी मजेदार हो सकती है। बाकी ऐसा होता है या नहीं, ये देखना काफी इंटरेस्टिंग होगा।